हलो दोस्तों कैसे हो आप आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही फ्लेवर फूल और डिलिशियस चिक्कू आइस क्रीम तो चलिए बनाना शुरू करते हैं तो इसके लिए मैंने यहां पर तीन चिक्कू लिए हैं इनके चिलके उतार के हम इनका मिक्सी में बारिक पेस्ट बना लेंगे यहां पर सारे चिक्कू चिलके हो गए हैं और यह आधा चिक्कू मैंने इसको बारिक क्यूप्स में काट कर साइड में रग दूँगी तो हमारा चिक्कू का पल्प रेडी है यहाँ पर मैं शुगर लूँगी शुगर मैं बहुत ही कम लूँगी क्यूंकि जो मैंने चिक्कू लिये थे वो मिठास में जादा है यहाँ पर में मेंने चार इंग्रिडियन्ट लिये हैं एक वाटी मिल्क एक वाटी चिकू का पल्प एक वाटी मिल्क पाउडर और शुगर हम क्रीम का भी यूज़ करने वाले हैं इसके लिए मैं आपको बाद में बताती हूँ यह चारों को मिला के हम उनका एक फाइन पेस्ट रेडी करके रखेंगे तो यह पेस्ट भी बनकर तैयार है अभी जैसे कि मैंने बूला था कि मैं क्रीम का यूज़ करूंगी तो क्रीम यहाँ पर मैं ट्राइ कर रही हूँ कि वीप करके यूज़ करूँ आइस क्रीम के और उसके अंदर मैं क्रीम डालके उसको फेट हूँगी इसलिए मैं यह ट्राइ कर रही हूँ इससे पहले मैंने मैंगो ऐसक्रीम बनाई थी तो उसके लिए मैंने डायरेक यूज़ किया था क्रीम का और आज मेरे पास थोड़ा टाइम था तो मैंने सोचा वीप क्रीम ट्र अब इस तैयार क्रीम में हम अपना जो बनाया हुआ पेस्ट है वो आड़ करेंगे और अच्छी से मिलाएंगे चिक्कू के चंग्स काटके रखेते वो डालेंगे, मिक्स करेंगे आप देख सकते हो धीरे धीरे इसका कलर चेंज होते जा रहा है तो यह मिश्रन अब हमारा रेडी हो गया है अब इस मिश्रन को हम आईस्क्रीम सेट करने वाले कंटेनर में ट्रांसफर कर देंगे उपासे ड्राइफ रूट्स डालेंगे यह ओप्शनल है और प्लास्टिक रैप लगा के इसको 10-12 घंटे के लिए सेट करने छोड़ देंगे बाजर में हम कही बार फ्रूट आईस्क्रीम खाते हैं पर उसका फ्लेवर इतना समझ में नहीं आता है तो मैं चाहूंगे कि आप घर पर जरूर ट्राइ करें इस रेसिपी को और आपका एक्सपिरियेंस शेयर करें और हाँ मेरी डेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें हैपी कुकिंग